नमस्कार, आप सभी का स्वागत है cg jobs news पर। दोस्तों, आज की वीडियो के माध्यम से हम आपको छत्तीसगढ़ के जारी किए गए कुछ नए नए विज्ञापनों की जानकारी एक एक करके देने वाले हैं। शुरुआत में सबसे पहले आपको जिला Balodabazar भाटापारा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय Balodabazar छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किए गए इस विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले दे रहे हैं। कार्यालय न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय Balodabazar जिला Balodabazar भाटापारा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में परिवार न्यायालय के अंतर्गत विभिन्न पदों पर भर्तियों के लिए सीधी भर्तियों के लिए विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार यहाँ पर स्टेनोग्राफर हिंदी के कुल एक पद पर भर्ती की जाएगी। सेल अमीन, आदेशिका लेखक, टाइपिस्ट, सहायक ग्रेड तीन संवर्ग के कुल तीन पदों पर भर्तियां की जाएंगी। चतुर्थ श्रेणी के अंतर्गत वाहन चालक के कुल एक पद पर, आदेशिका वाहक के कुल एक पद पर, भृत्य फर्रास के कुल दो पद पर, इस प्रकार से कुल आठ पदों पर सीधी भर्तियों के लिए विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है। स्टेनोग्राफर हिंदी के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स लेवल सात के अंतर्गत में अट्ठाईस हज़ार सात सौ से लेकर के इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये वेतन मैट्रिक्स लेवल सात के अंतर्गत वेतन मान दिया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत और अनारक्षित वर्ग के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में ग्रेजुएशन पास होना जरूरी है और हिंदी शीघ्र लेखन मुद्र लेखन का प्रमाण पत्र अभ्यर्थियों के पास में होना जरूरी है। साथ ही साथ में मान्यता प्राप्त संस्थान से एक वर्षीय कंप्यूटर में डिप्लोमा भी होना जरूरी है। सहायक ग्रेड तीन के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स लेवल चार के अंतर्गत उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के बैसठ हज़ार रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। इसमें आवेदन करने के लिए शैक्षणिक योग्यता ग्रेजुएशन मांगी गई है मान्यता प्राप्त संस्थान से। साथ ही साथ में यहाँ पर शीघ्र लेखन मुद्र लेखन का प्रमाण पत्र और एक वर्षीय कंप्यूटर में डिप्लोमा मांगा गया है। वाहन चालक ड्राइवर के पद पर चयनित अभ्यर्थी को वेतन मैट्रिक्स लेवल चार के अंतर्गत उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के बैसठ हज़ार की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए केवल आठवीं पास पूर्व माध्यमिक परीक्षा मांगी गई है, पास होना जरूरी है और हल्का मोटर यान का वैध लाइसेंस अभ्यर्थियों के पास में ड्राइविंग लाइसेंस होना जरूरी है। आदेशिका वाहक के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स लेवल तीन के अंतर्गत में अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये की सैलरी दी जाएगी। इसके लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से पूर्व माध्यमिक आठवीं पास होना जरूरी है। साथ ही साथ में सेवा कार्य के लिए तत्पर होना जरूरी है। संबंधित कार्य के अनुभव का प्रमाण पत्र अभ्यर्थियों के पास होना जरूरी है। फर्रास और भृत्य चपरासी के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स लेवल एक के अंतर्गत में छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर के उनचास हज़ार चार सौ रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। इसके लिए कक्षा पाँचवीं उत्तीर्ण अभ्यर्थी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। साथ ही साथ अभ्यर्थियों के जीवित रोजगार कार्यालय में पंजीयन भी होना जरूरी है। इन समस्त पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की आयु सीमा एक जनवरी दो हज़ार बाईस को कम से कम अठारह वर्ष और अधिकतम तीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। छत्तीसगढ़ राज्य के मूल स्थानीय निवासियों के लिए अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष यहाँ पर रखी गई है। अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपने आवेदन पत्र विभाग को भेजना चाहते हैं, ऐसे अभ्यर्थी अपना आवेदन पत्र कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश Balodabazar छत्तीसगढ़ के कार्यालय में रखे गए बॉक्स में निर्धारित तिथि में अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। दूर दराज के अभ्यर्थी अगर आवेदन पत्र स्पीड पोस्ट या पंजीकृत डाक के माध्यम से भेजना चाहते हैं तो अभ्यर्थी दस फरवरी दो हज़ार शाम पाँच बजे तक अपना आवेदन पत्र पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी जिला Balodabazar भाटापारा सत्र न्यायाधीश के पते पर भेज सकते हैं। जानकारी आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगी। विज्ञापन आप डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आज की अगली जानकारी छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल रायपुर के अंतर्गत में प्राप्त हुई। छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल रायपुर के अंतर्गत में आयोजित होने वाली हाई स्कूल हायर सेकेंडरी दसवीं बारहवीं के मुख्य और अवसर परीक्षा वर्ष दो हज़ार बाईस में अभ्यर्थियों के शामिल होने के लिए यहाँ पर अंतिम तिथि में विलंब शुल्क लेट फीस के साथ में वृद्धि की गई है। अभ्यर्थी पाँच सौ रुपये लेट फीस के साथ में अब इकतीस जनवरी 2022 तक आवेदन पत्र यहाँ पर जमा करा सकते हैं और दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में यहाँ पर शामिल होने के लिए अपना आवेदन पत्र यहाँ पर जमा कर सकते हैं। अगर आप लेट फीस दे करके दसवीं बारहवीं की परीक्षा प्राइवेट ओपन के माध्यम से दिलाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इकतीस जनवरी 2022 तक यहाँ पर संबंधित केंद्रों में जा करके अपना फार्म जो है निर्धारित तिथि के भीतर में इकतीस जनवरी 2022 तक भर सकते हैं। आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन जिला एवं सत्र न्यायाधीश जशपुर, जिला जशपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में प्राप्त हुआ है। यहाँ पर स्टेनोटाइपिस्ट के पद पर सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपनी योग्यताएं रखते हैं पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र 18 फरवरी 2022 शाम पाँच बजे तक विभाग को भेज सकते हैं। पर कुटुंब न्यायालय जशपुर के अंतर्गत में स्टेनोग्राफर हिंदी के कुल एक पद पर सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुआ है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी यहाँ पर अठारह फरवरी 2022 तक अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। चयनित अभ्यर्थी को वेतन मैट्रिक्स लेवल सात के अंतर्गत अट्ठाईस हज़ार सात सौ से लेकर के इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये की सैलरी प्रत्येक माह दी जाएगी। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत और अनारक्षित के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ में ग्रेजुएशन होना जरूरी है और साथ ही साथ में शीघ्र लेखन मुद्र लेखन का प्रमाण पत्र और एक वर्षीय कंप्यूटर में डिप्लोमा अभ्यर्थियों को पास होना जरूरी है। भर्ती के संबंध में विस्तृत जानकारी और आवेदन पत्र का प्रारूप आप इस विज्ञापन से प्राप्त कर पाएंगे। विज्ञापन को डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी जिला जशपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। जिला आयुर्वेद अधिकारी जिला जशपुर छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में यहाँ पर पॉलीक्लिनिक जशपुर के अंतर्गत में रिक्त पदों पर सीधी भर्ती दैनिक मजदूरी के आधार पर की जाएगी, जिसके लिए 10 फरवरी 2022 तक आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है। यहाँ पर मसाज थेरेपिस्ट पुरुष के लिए एक पद पर और मसाज थेरेपिस्ट महिला के लिए एक पद पर दैनिक मजदूरी के आधार पर पदों में यहाँ पर नियुक्ति जो है की जाएगी, जिसके लिए आवेदन पत्र यहाँ पर आमंत्रित किया गया है। इन पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त संस्थान से केवल आठवीं उत्तीर्ण होना जरूरी है, आठवीं पास होना जरूरी है। साथ ही साथ में अभ्यर्थियों को शारीरिक रूप से निःशक्त नहीं होना चाहिए, यानी कि दिव्यांग अभ्यर्थी यहाँ पर आवेदन जो है नहीं भेज पाएंगे। साथ ही साथ पुरुष अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए और महिला अभ्यर्थियों के लिए ऊंचाई एक सौ बावन सेंटीमीटर से भी कम नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ में अभ्यर्थियों को मेडिकल रूप से फिट भी होना जरूरी है। इसके अलावा यहाँ पर किसी शासकीय संस्था में मसाजर के रूप में कार्य करने का न्यूनतम दो वर्ष का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। साथ ही साथ में आवेदकों को जशपुर जिले का मूल निवासी होना जरूरी है। आवेदन करने के लिए एक जनवरी 2022 को अभ्यर्थियों की न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष से अधिक यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर मसाजर के पद पर चयन के लिए चयन मेरिट सूची के आधार पर आपके आठवीं में प्राप्तांकों के मेरिट के आधार पर यहाँ पर चयन जो है किया जाएगा। इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपना आवेदन पत्र भेजना चाहते हैं, दस फरवरी 2022 शाम पाँच बजे तक पंजीकृत डाक अथवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी जशपुर के पते पर भेज सकते हैं। इस भर्ती के संबंध में विस्तृत जानकारी के साथ साथ में आवेदन पत्र का प्रारूप आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा। विज्ञापन को आप डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आज की अगली जानकारी central teacher eligibility test CTET दिसंबर 2021 के संबंध में है। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा central teacher eligibility test CTET दिसंबर 2021 के लिए यहाँ पर अभ्यर्थियों के लिए सूचना यहाँ पर जारी हुआ है वेबसाइट में। और यहाँ पर central eligibility test CTET के अंतर्गत में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने आज क्वेश्चन पेपर जारी किया हुआ है अभ्यर्थियों के लिए Response Seet के साथ में। आपने यहाँ पर जो जो भी प्रश्न बनाए थे आप अपने जा कर के यहाँ पर Response Seet जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अभी इसके लिए जो मॉडल आंसर जो है जारी नहीं हुआ है, केवल Response Seet जो है यहाँ पर वेबसाइट में जारी हुआ है, जिसमें आप जा करके इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको central eligibility test CTET के official website C TET dot N I C dot in पर जाना होगा और यहाँ पर दिए गए लिंक में जा कर के आप अपने रोल नंबर और जन्मतिथि के साथ साथ में आप अपने रजिस्ट्रेशन आईडी और जन्मतिथि के साथ भी अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं और वहाँ पर जा कर के अपना Response Seet और क्वेश्चन पेपर के साथ में डाउनलोड कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आपको CTET के ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहाँ पर जाकर के आप वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।